लेकिन अगर सासन और परशाचर और हुकुमत खुद दर्शद गर्दी करें तो ये सबसे ज़्यादा नालायत अमल है। मैं इस वक्त ये समझता हूँ कि मोदी जी की हुकुमत जब से आई है और योगी जब से यूपी में बैठें हैं। उन्होंने एक तरफा तोर पर दश्द गर्दी करके खासकर अकलियतों को चुंचुन कर निशाना बनाया है। हमको देश के लिए बलिदान देने वाले सहीद भगत सिंग पर जितना फखर है। हमको जितना फखर एपेजी अब्दुलकलाम के साइनसी अमल पर है। कल्पना चाहुला के इस्पेस में जाने पर फखर है उतना ही फखर मुझे कलीम सिद्धी की बढ़ा है। मौलाना कलीम सिद्धी की ने इनसानियत को इनसानियत का सबब पढ़ा है। और मौना कलिम सुद्डिगी ने जो हमारे दस्दोर में आजादिये राए आजादिये इiemandहार, अपने नजरियात की तबलिग, अपने मधब की तबलिग की इजाज़ट दी है, उसका उसने साथ दिया है, उसने कहीं से भी कोई धर्मानतरन या दस्तूर के खिलाफ कोई अमल नहीं किया और एक सथ था कुसूर है कुसूर हमाले मुस्लिम उल्मा का है कुसूर ये है कि अंग्रेजु ने जब यहाँ से राम भक्तों के दिलों से राम के आस्था निकाल कर उनके धर्म परिवर्तन करने की पोशिश था जब हिंदुस्तान में बसने वाले हिंद मुस्लिम इसाईयों को धर्म परिवर्तन करने का दवा उड़ाला अंग्रेजु ने तो उस वक्त गंगा जमनी तहजीब राम के आस्था और रामान के अकीदा को बचाने के लिए अगर किसी ने गर्दन कटाई है तो हमारे वल्मा ने गर्दन कटाई है मौलाला कलीमोदी के असलाफ ने गर्दन कटाई है हाँ एक और बड़ा कुसूर है एक बड़ा कुसूर ये है कि ये हिंदुस्तान ये भारत की सरजमीन ये हमारी धर्ती जिसे मिंदिया कहते हैं यहाँ पर कुछ लोग घरम का सहरा लेकर जाती का सहरा लेकर दलीतों को मलिच कहा दलीतों को सुद्र कहा और उनसे ऐसे से काम लिए जो जानवरों से नहीं लियाता था सुवर और फुत्ते को इज़त थी लेकिन दली तो को इज़त नहीं थी कलीम सिटी की और कलीम सिटी की पुरवजों ने हमारे गुलमा ने तक्रीम इंसानियत का सारे इनसान एक माबाप के संतान है ये बार्ट पढ़ाय है ये सबसे बड़ा जुम है अगर ये जुम है तो ये जुम करना हर सरी इनसान पर वाजिब है और ये जुम हम करते रहेंगे अगर इंसानियत को कोई मिठाना चाह query गा तो इन्सानित को बचाने के लिए धार्मिक रवादारी को बचाने के लिए एक कलिम सित्थी में तैयारे इसलिए के हम हुझा उंक पचेdonthat्त पूंचनि एक किसी ने दे पाए जब हम मधभी रवादारी को काइम रखेंगे ने हमायास स्टेट सेकुलर आबादारी को पामाल किया है फिर से गद्डी में बैटने के लिए अपनी कमज anterior को च्छपाने के लिए कहीं आलिमों को कहीं दार्यवाले को कहीं टॉपी को कहीं नाम पर को कहीं अरारसी के नाम पर लोगों का नजरिया लोगों के माइन को डाइवर्ट करने की Muchis किशंगंच के हमारे नौजवानों ने जो कदम उठाया है हम उसकी पजिराई करते हैं हमारे जो नेस्टनल प्रिसिडंट है जनाब बेरिष्टा सोधी नवेसी साहब ने भी कलीम अद्दीन साहब पर हो रहे हैं जल्म बर्वियत के खिलाफ आवाज उठाई है और यह सब का म मुस्लिम सिख इसाई चाहे वो जिस जात का जिस मसलख का आदमी हो क्योंके कहा गया है किसी पर अत्याचार हो रहा है और चुप बैटो के तो अगली बारी तुम्हारी है इसके हम चुप नहीं बैटते हैं मांग ये है कि हुकोमत की दहसतगरदी हुकुमत दहसतगरदी बं करे कलीम सिख इसाभ को रिहा करे उमर को रिहा करे और सीमांचल की तालुक से रखने वाला मुफ्ती जहागीर उसको रिहा करे और इस किसम के जितनी बेकुसूर हिंदो मुस्लिम सिख इसाई जितने लोग बेकुसूर जेल में बंद हैं कुछ लोग मीडिया के साथ पुरा स कर दो कर दो कर दो